दोस्तों, आपके फेवरेट शो Fanaa - Ishq Mein Marjawan में कहानी काफी इंटरेस्टिंग होती जा रही है। नमस्कार, आप देख रहे हैं bollywood spy. दोस्तों, आपको बता दें, आपके फेवरेट शो Fanaa - Ishq Mein Marjawan के एपिसोड में हमने देखा कि अगस्त्या अपने प्यार का इजहार पाखी के सामने करने जाता है, लेकिन दोस्तों पाखी का ध्यान अगस्त्या पे होता ही नहीं है, बल्कि वो तो ये बताती है कि उसे ईशान से प्यार हो गया है और ईशान और पाखी का प्रपोजल वगैरह भी वहीं हो जाता है। दोस्तों, अभी तक हमें अगस्त्या की एक सॉफ्ट साइड देखने को मिल रही थी, लेकिन अब अगस्त्या की एक डिफरेंट साइड इसके तुरंत बाद देखने को मिलती है, जहां अगस्त्या काफी चिढ़ जाता है जो भी कुछ उसके सामने हुआ, और वो कहता हुआ नजर आता है कि मेरी हर एक पल हर वक्त पर तुम पर नजर रही और जरा सी नजर क्या हटी, तुमने इतनी बड़ी गलती कर दी। वहीं दोस्तों, आपको बता दें कि इतने दिनों से जो अनजान शख्स एक पहेली बना हुआ था वो भी सामने आ गया। असल में वो अगस्त्या का ही आदमी था और अगस्त्या उस आदमी को भी सजा देता है कि तुम्हारे रहते हुए भी ये सब कुछ हुआ। हालांकि वो माफी भी मांगता है, लेकिन अगस्त्या उसको सजा देता है। वहीं दोस्तों, अब आगे प्रोमो में देखने को मिल रहा है कि पाखी और ईशान के बीच में करीबियां बढ़ रही हैं, लेकिन यहां दूर बैठा अगस्त्या ये सब कुछ देख रहा है और जैसे ही वो ईशान को पाखी के करीब देखता है उसका खून खौल उठता है और वो सीधे वहीं पहुंच जाता है जहां पाखी और ईशान डेट पर गए हुए हैं, और वहां पहुंचते ही वो कांच की बोतल सीधे ईशान के सर पे दे मारता है। दोस्तों, अब देखना ये होगा कि आगे क्या होता है, इस पर पाखी किस तरीके से रिएक्ट करेगी और अब पाखी के सामने अगस्त्या का ये रूप किस तरीके से आएगा, क्या करेगा आगे अगस्त्या। दोस्तों, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अभी के लिए इतना ही, देखते रहिए bollywood spy.